नमस्कार सभी को, मैं अजय सोलंकी स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Shiksha Sagar में। और आज हम क्लास थर्ड देखेंगे Time and Work की। ठीक, आज से पहले मैंने आपको ये बताया कि कुल मिलाकर इस टाइप के 12 प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं, जिनमें से टाइप, टाइप 1 से लेकर 4 मैंने आप लोगों को करवा दिए हैं। आज जो हम करने वाले हैं वो क्या करेंगे हम, टाइप नंबर 5 और टाइप नंबर 6 ये हम आज करने वाले हैं। दो आप लोगों को होमवर्क के क्वेश्चन दिए थे, उनके आंसर मैं आपको लास्ट में बता दूंगा। ठीक, चलिए शुरू करते हैं भाई। तो यहाँ सबसे पहला जो टाइप है आप लोगों के लिए वो क्या है, टाइप नंबर 5। इसमें क्या, आ, बोला जाता है, इसमें बोला ये जाता है कि तीन दोस्त होते हैं, ए, बी और सी। अब क्या होगा कि एक जोड़ा बनेगा ए और बी का, ये किसी काम को एम दिन में ख़त्म करेगा। अगर बी और सी का जोड़ा बनाया जाएगा तो ये उसी काम को एन दिन में ख़त्म करेगा, और ए और सी का जोड़ा अगर बनाया जाएगा तो ये उसी काम को पी दिन में ख़त्म करेगा। तो अब सवाल क्या पूछा जाता है, सवाल पूछा जाता है कि अगर तीनों को एक साथ मिलाकर काम करवाएं तो ये कितने दिन में काम ख़त्म कर लेंगे या कितने समय में काम ख़त्म कर लेंगे, ये आप लोगों से सवाल पूछा जाता है। तो उसके लिए ट्रिक क्या बनती है, ट्रिक या तरीका जो मर्जी आप बोलो इसे, ये बनेगा कि 2 लगाओ और इन सभी को सबसे पहले तो आपस में कर दो मल्टीप्लाई, और उसके बाद नीचे क्या कर दो, नीचे बना दो जोड़े, किस चीज़ के, दो दो के जोड़े बना दो, ये बन गए जोड़े। ठीक, अब इसको सॉल्व करके जो आंसर आएगा वो आप लोगों का आंसर होगा। अब किसी भी ट्रिक को या किसी भी तरीके को समझने के लिए हमें चाहिए होता है एक प्रश्न, तो हम ले लेते हैं एक प्रश्न। क्या कहता है यह प्रश्न कि ए और बी किसी काम को मिलके 4 दिन में ख़त्म करते हैं, उसी काम को बी और सी मिलकर 5 दिन में ख़त्म करते हैं, और उसी काम को ए और सी मिलकर 2 दिन में ख़त्म करते हैं। बैटरी डाउन हो गई, एक सेकंड। हाँ जी, तो इस तरीके से अलग-अलग समय में ये जोड़े बनकर काम को ख़त्म करते हैं। अब सवाल आप लोगों से क्या पूछा जाता है, सवाल आप लोगों से ये पूछा जाता है कि अगर तीनों को मिलाकर काम करवाया जाए तो ये कितने दिन में इस काम को ख़त्म कर देंगे। तो इसको सॉल्व करने के लिए सेम हम यही ट्रिक अपनाएंगे। पहले क्या लिख लेंगे 2, और उसके बाद इन सभी को कर देंगे मल्टीप्लाई।
चार, पाँच और दो। उसके बाद नीचे हम लिख लेंगे, जोड़ा बना लेंगे, चार को एक बार पाँच से मल्टीप्लाई कर दिया, प्लस चार को एक बार दो से मल्टीप्लाई कर दिया, प्लस पाँच को एक बार दो से मल्टीप्लाई कर दिया। अब इसको सॉल्व कर लो, तो ऊपर मल्टीप्लाई करके क्या आ जाएगा, एट एट फाइव ज़ा फोर्टी और टू ज़ा एट्टी, तो एट्टी आ गया ऊपर। और उसके बाद नीचे जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना हो गया, यहाँ ट्वेंटी, यहाँ एट और यहाँ टेन, इन तीनों को अब कर दो प्लस, तो कितना हो जाएगा आपका ये मिलकर, ये हो जाएगा आपका थर्टी एट। थर्टी एट को क्या करना है भाई, एट्टी को डिवाइड करना है थर्टी एट से, तो बस आपको सिंपली सॉल्व करना है ये। उसके बाद आपके पास दो ऑप्शन आएंगे। ऑप्शन क्या आएगा कि या तो आप इसको जब काटोगे तो सिंप्लीफाई करके फोर्टी बाई नाइनटीन, ये हमने क्या किया दो से इसको काट दिया, या तो ये आंसर मान लो अगर ऑप्शन में है तो, अगर ये ऑप्शन में नहीं है तो इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दो। मिक्स्ड फ्रैक्शन में जब कन्वर्ट करोगे तो 19 नीचे आ जाएगा, नाइनटीन टू ज़ा थर्टी एट, मतलब उन्नीस दूनी अड़तीस, और चालीस में से अड़तीस गए तो दो बच गया, तो दो सही दो बटे उन्नीस, ये आप लोगों का आंसर हो जाएगा। इन दोनों में से कोई भी आपका आंसर हो सकता है, डिपेंड करता है कि ऑप्शन में क्या दिया गया है। ठीक, अब इसी प्रकार का एक और प्रश्न ले लेते हैं भाई, ज़्यादा क्लैरिटी के लिए। तो दूसरा जो प्रश्न कहता है वो क्या कहता है कि ए और बी, बी और सी और ए और सी, ये तीनों मिलकर किसी काम को ख़त्म करते हैं। किस प्रकार से ये करते हैं, बीस दिन में, ये करते हैं तीस दिन में और ये करते हैं चालीस दिन में। प्रश्न है ए, बी और सी कितने दिन में ख़त्म करेंगे, तीनों अगर मिल जाएं तो। ठीक, ये जितने भी हैं वो दिन में दी हुई हैं यूनिट्स। अब इसको सॉल्व करने के लिए भाई वही तरीका अपना, ऊपर लिख लो टू और इन सबको कर दो मल्टीप्लाई और नीचे दो दो के जोड़े बना के इनको फिर से मल्टीप्लाई कर दो। तो बीस को एक बार तीस से कर दिया, प्लस बीस को एक बार चालीस से कर दिया, प्लस तीस को एक बार चालीस से कर दिया। अब आप लोगों को मैं एक और बढ़िया बात बता देता हूँ। कई लोग ऐसे होते हैं कि वो इन चीज़ों को ना इतनी आसानी से देख नहीं पाते कि सॉल्व कैसे करें, तो इस वजह से आप लोग क्या करें, या तो ब्रैकेट लगा लें या तो इस तरीके से सर्कल लगा लेना। ठीक, इस तरीके से आप लोग सर्कल भी लगा सकते हो या फिर आप चाहो तो आप ब्रैकेट भी लगा सकते हो, ताकि आपको सॉल्व करने में बाद में आसानी हो। जैसे मान लो बीस को तीस से अगर आप करोगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका छः सौ। उसके बाद चालीस को अगर बीस से करोगे कितना हो जाएगा आठ सौ, और इससे इसको करोगे तो कितना हो जाएगा बारह सौ। सबके बीच में प्लस का निशान लगाना है। इनको जोड़ लो, जोड़ के क्या आएगा वो लिख दो और ऊपर से इसको मल्टीप्लाई करना है। अब देखो तीनों के पास एक एक ज़ीरो है, तो हम क्या करेंगे, ऊपर लगा लेंगे तीन ज़ीरो पहले ही।
अब फोर को थ्री से मल्टीप्लाई कर लो, फिर उसके बाद जो आएगा उसे टू से मल्टीप्लाई कर देना, फिर जो आएगा उसे क्या कर देना, टू से मल्टीप्लाई कर देना। तो कुल मिला के क्या हो जाएगा भाई, कुल मिला के हो जाएगा, ऊपर आ जाएगा आपका फोर्टी एट और नीचे अगर इन तीनों को हम प्लस कर देते हैं तो कितना हो गया, बारह और आठ बीस और ये छब्बीस, तो कितना हो जाएगा ये छब्बीस सौ। अब हमें सिर्फ डिवाइड करना है, अड़तालीस हज़ार को छब्बीस सौ से डिवाइड करना है, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो हटा दो और चार सौ अस्सी को छब्बीस से क्या करना है, डिवाइड करना है। अब ये सिंपल डिवाइड है, अगर आप तेज हो इसमें तो आसानी से कर लोगे और अगर आप मल्टीप्लिकेशन में थोड़े से स्लो हो तो थोड़ा सा टाइम लगा लोगे। वैसे इसको क्या कर देंगे हम, दो से डिवाइड कर देंगे, नीचे आएगा थ्री और ऊपर कितना आ जाएगा टू फोर्टी। अब या तो आपका आंसर ये भी हो सकता है टू फोर्टी बाई थर्टीन दिन, ये भी हो सकता है, या फिर आप लोग क्या कर सकते हैं, इसे मिक्स्ड फ्रैक्शन में भी कर सकते हैं अगर ऑप्शन में दिया हुआ है तो। थर्टीन रख दिया नीचे। अब देखो कि तेरह को जब दो सौ चालीस, दो सौ चालीस को जब तेरह से डिवाइड करते हो तो कितने पे जाके कटता है, ये कटेगा अट्ठारह पे और बचेगा छः, ठीक। तो इस तरीके से भी आपका आंसर हो सकता है। इन दोनों में से जो भी आपको ऑप्शन में दिखाई दे वही आपका आंसर है, ठीक। सिर्फ कैलकुलेशन है और कैलकुलेशन भी इसलिए है क्योंकि आपको बड़े-बड़े नंबर दिखाई दे रहे हैं, वरना इस पूरे क्वेश्चन में देखो मैं आपको कलर चेंज करके दिखाता हूँ। पूरे क्वेश्चन में आपने किसको किससे मल्टीप्लाई किया है, दो को तीन से मल्टीप्लाई किया है, दो को चार से मल्टीप्लाई किया है, तीन को चार से मल्टीप्लाई किया है। एक बार आंसर छः आया, एक बार आठ आया, एक बार बारह आया। बताओ इसमें कहाँ का मुश्किल का ये है मल्टीप्लिकेशन। दूसरा ये देखो, एक बार आपने चार को तीन से मल्टीप्लाई किया, फिर जो आया उसे दो से किया, फिर जो आया उसे दो से किया, कुल मिला के अड़तालीस पे जाके अटक गए। तो कहीं भी बड़ी कैलकुलेशन है ही नहीं, सिर्फ दिमाग का खेल है कि क्या आप अपने दिमाग को रिलैक्स फील करवा पाते हो Maths को सॉल्व करते समय कि नहीं करवा पाते हो, ठीक, सिर्फ इतना ही है। चलो आगे बढ़ जाते हैं भाई, आप लोगों को एक होमवर्क का क्वेश्चन दे देते हैं। होमवर्क का क्वेश्चन आप लोगों के लिए है भाई, लिख लो कि ग्रुप है A plus B, B plus C और ए प्लस सी। ये क्या करते हैं, किसी काम को ये बारह दिन में ख़त्म करते हैं, ये पंद्रह दिन में ख़त्म करते हैं और ये बीस दिन में ख़त्म करते हैं। अब अगर इन तीनों को जोड़ दिया जाए, मिला दिया जाए, तो ये कितने दिन में किसी काम को ख़त्म करेंगे ये आप लोगों को बताना है, ठीक। आगे बढ़ते हैं भाई नेक्स्ट टाइप की तरफ। अगला टाइप है आपका टाइप नंबर छः। इस टाइप में क्या होता है, टाइप नंबर सिक्स। इस टाइप में क्या होता है कि इस टाइप में कोई इंसान ना काम छोड़कर भाग जाता है। जैसे मान लो कि शुरू में तो यारी दोस्ती में काम शुरू कर दिया, हाँ मैं तेरा साथ दूंगा, मैं तेरा साथ दूंगा, काम शुरू करवा दिया और बीच में छोड़ के भाग गए। ऐसे लोग जब होते हैं तो इस प्रकार के सवाल बनते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ देखें ध्यान से कि मान लेते हैं कि कोई व्यक्ति था ए, वो किसी काम को एम दिन में पूरा करता था, ठीक। कोई व्यक्ति था बी, वो उसी काम को एन दिन में पूरा कर सकता था, लेकिन इसने बी ने क्या किया, बी ने आ, पी दिन काम किया और उसके बाद भाग गया। पी दिन काम करके भाग गया, काम को बीच में ही छोड़ दिया उसने। एन दिन में ख़त्म कर सकता था लेकिन ख़त्म नहीं किया, बीच में ही छोड़ के भाग गया। तो अब जो बचा हुआ काम है वो ए कैसे या कितने दिन में पूरा करेगा, उसके लिए अगर आप लोगों को सवाल आ, करना हो आ, तो आप कैसे सॉल्व करोगे, ये देखना है कि जो भागा है वो कितने दिन में काम ख़त्म कर सकता था, उसने कितने दिन काम किया है उसको माइनस कर दो और उसी से डिवाइड कर दो, उसके बाद मल्टीप्लाई कर दो जिससे आपको काम करवाना है। किससे करवाना था, ए से, तो एम से कर दो मल्टीप्लाई। अच्छा, अब इस क्वेश्चन को हम उल्टा कर देते हैं। मान लेते हैं कि ए था वो, उसने पी दिन काम किया और उसके बाद भाग गया, ठीक है। ए ने पी दिन काम किया और भाग गया, तो अब क्या बनेगा, अब इसका फॉर्मूला बनेगा एम में से पी दिन माइनस कर दो, एम से ही डिवाइड कर दो और दूसरे वाले से मल्टीप्लाई कर दो, एन से मल्टीप्लाई कर दो। अगर बी भागेगा तो ये बनेगा और ए भागेगा तो नीचे वाला बनेगा, ठीक। अब इसको थोड़ा सा सॉल्व करके देख लेते हैं भाई एक क्वेश्चन के माध्यम से। तो जब हम क्वेश्चन लेते हैं, कलर चेंज कर लेते हैं, हाँ जी, तो क्वेश्चन नंबर वन है। क्या क्वेश्चन है कि कोई आदमी था राम नाम का, ठीक है। राम किसी काम को दस दिन में ख़त्म कर सकता था और वहीं एक और आदमी था श्याम जो उसी काम को पंद्रह दिन में ख़त्म कर सकता था। लेकिन हुआ क्या, हुआ ये कि तीन दिन तक तीन दिन तक श्याम जो था उसने काम किया और उसके बाद वो भाग गया। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम ये पूछेंगे कि बचा हुआ जो काम है वो राम कितने दिन में पूरा कर पाएगा, ठीक। तो अब इसको सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, ये वाला तरीका अपनाएंगे हम, ठीक। तो इस तरीके में क्या होगा भाई, इस तरीके में शाम की सारी चीज़ें होंगी। पंद्रह दिन उसने काम आ, किया, पंद्रह दिन नहीं, पंद्रह दिन में वो ख़त्म कर सकता था। तीन दिन उसने काम किया और उसके बाद वो भाग गया। अब राम कितने दिन में पूरा कर सकता था? दस दिन में पूरा कर सकता था। अब इसको हम सिंपली क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। पंद्रह में से तीन गए, कितने बचे? बारह, नीचे पंद्रह है, मल्टीप्लाई दस है, डिवाइड करना है खाली, काटना पीटना है। तो अगर इसको आप काटोगे पीटोगे, पाँच से पाँच दूनी दस, पाँच तीन पंद्रह, तीन एकम तीन, तीन चौक बारह और चार दूनी आठ, तो आठ दिन में पूरा खत्म हो जाएगा वो काम। ठीक, एक और क्वेश्चन ले लेते हैं, question number two. Question number two क्या कहता है भाई? ये कहता है कि कोई व्यक्ति है ए, वो किसी काम को 25 दिन में पूरा कर सकता था, ठीक है, और वहीं एक दूसरा आदमी था बी, वो इसी काम को 30 दिन में पूरा कर सकता था। फिर क्या हुआ, 10 दिन तक, 10 दिन तक ए ने काम किया और उसके बाद क्या हुआ, भाग गया, काम बीच में छोड़ के भाग गया। अब सवाल है कि ये जो बी है ये कितने दिन में इस काम को ख़त्म कर देगा बचे हुए को, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे भाई, अब हम सेम वही करेंगे, जितनी भी जो भी चीज़ें हैं वो ए वाली उठा लेंगे। तो क्या हो जाएगा, 25 दिन में वो काम ख़त्म कर सकता था, लेकिन उसने सिर्फ 10 दिन किया, 25 से इसको डिवाइड कर देंगे और दूसरा व्यक्ति 30 दिन में उसे ख़त्म कर देता। तो अब इसको हम क्या करेंगे, हम सिर्फ सॉल्व करेंगे। 25 में से 10 गए, कितने बचे, 15, नीचे 25 मल्टीप्लाई 30, सॉल्व करना है। फाइव सिक्स जा, फाइव फाइव जा, फाइव थ्री जा, तो सिक्स थ्री जा कितना हो गया, एटीन। अठारह दिन में ये व्यक्ति इस काम को ख़त्म कर देगा। So simple. अब आप लोगों को एक क्वेश्चन होमवर्क का दे देते हैं भाई, कलर चेंज करके। तो होमवर्क का क्वेश्चन है भाई आप लोगों के लिए कि दो व्यक्ति हैं, आ, एक मान लेते हैं अजय और एक मान लेते हैं विजय, ठीक। अब जो आ, ये था विजय था, वो इसी काम को कितने दिन में, 36 घंटे में पूरा कर सकता था, और अजय इसी काम को 24 घंटे में पूरा कर सकता था। लेकिन 8 घंटे काम करने के बाद, 8 घंटे काम करने के बाद विजय जो था वो क्या हो गया, वो भाग गया। तो सवाल है कि अब इस बचे हुए काम को अजय कितने घंटे में पूरा कर पाएगा, ठीक, ये आप लोगों से सवाल है। तो इसका आंसर आप लोगों को देना है। अब आ जाते हैं भाई कल वाले होमवर्क वाले क्वेश्चन पे। तो कल मैंने आपको कौन कौन से टाइप करवाए थे, कल मैंने आप लोगों को करवाए थे टाइप नंबर थ्री और टाइप नंबर फोर।
टाइप नंबर थ्री और टाइप नंबर फोर। टाइप नंबर फोर का जो होमवर्क का क्वेश्चन था वो आप लोगों का क्या था? आ, वो क्वेश्चन था कि ग्रुप थे वो किसी काम को बारह दिन में और अड़तालीस दिन में और छत्तीस दिन में पूरा कर लेते थे, तो तीनों ग्रुप मिलकर उस काम को कितने समय में पूरा करते? तो इसका आंसर था अट्ठाईस सही चार बटे पाँच दिन में इस काम को तीनों ग्रुप मिलकर पूरा कर लेते। ठीक, अब घुमाने के लिए इस तरीके की बातें की जाती हैं, तीन व्यक्तियों का भी नाम लिया जा सकता है और तीन ग्रुप का भी, मतलब समूह का भी नाम लिया जा सकता है। अब आ जाते हैं भाई अपने टाइप नंबर थ्री पे। तो टाइप नंबर थ्री में मैंने आपको बताया था कि आ, तीन अलग अलग लड़कियां थी, वो किसी काम को बीस, तीस और चालीस घंटे में कर सकती थी। अब तीनों एक साथ उस काम को कितने समय में पूरा ख़त्म करेंगी, ये आपका था होमवर्क। तो इस सवाल को सॉल्व करके आपका आंसर कितना आना चाहिए था, या तो एक सौ बीस बटे तेरह घंटे, ये अगर आपका आंसर आया है तो भी सही है, या फिर अगर आपका आंसर आया है नौ सही तीन बटे तेरह घंटे तो भी आपका आंसर सही है। ठीक, तो ये आपके होमवर्क के क्वेश्चन थे। उम्मीद करता हूं भाई आप लोगों को बढ़िया तरीके से समझ में आया होगा और ये क्लासेस आपको पसंद आ रही होंगी। इसी तरीके से भाई अपना सपोर्ट दिखाते रहो। क्लासेस मैंने हल्की सी लंबी तो कर दी हैं, बाकी जब तक आप लोग ज़्यादा संख्या में लाइव आओगे नहीं तब तक ये है कि मैं भी सोच रहा हूँ कि ऐसे ही क्लास चलने दूँ। जब संख्या बढ़ जाएगी व्यूअर्स की तब मैं भी लाइव आना शुरू कर दूंगा। बाकी अगर आप लोगों की इच्छा है, आप मुझसे कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में भी लिख कर डाल सकते हैं। ठीक है, चलिए टेक केयर, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं आप लोगों से अगली क्लास में। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, नोट्स बनाते रहिए और घर में रहिए।